Family Guru. साकार करें सपने अपने।
चूड़ी की खनक कभी भी पुरानी नहीं होती है। हमारी दादी नानी से लेकर हमारे बच्चों तक चूड़ी के दौर कभी भी पुराना नहीं हुआ, आउटडेटेड नहीं हुआ। लेकिन क्या आप जानते हैं चूड़ियाँ क्यों पहनी जाती हैं? हाथ में कितनी चूड़ी पहननी चाहिए? चूड़ियों का आपकी किस्मत से क्या कनेक्शन है? चूड़ी से जुड़ा शकुन अपशकुन क्या है? चूड़ी पहनने का तरीका क्या है? मान्यता क्या है? चूड़ी पहनने की परंपरा क्या है? चूड़ी के उपाय, आपके सुहाग से चूड़ी का कनेक्शन। आज सिर्फ और सिर्फ चूड़ियों की बात होगी। आज चूड़ियों से जुड़ी आपसे बहुत सारी बातें करनी है। पहले चूड़ी और कंगन से जुड़े कुछ उपाय बता रही हूँ, नोट कर लीजिए, बहुत काम आएंगे। अगर हस्बैंड से बन नहीं रही है, शादीशुदा जिंदगी खराब हो रही है, घर में पत्नी अपने हाथों में कम से कम दो सोने की या पीली चूड़ी पहने तो मैरिड लाइफ रास्ते पर आने लग जाती है। कम से कम पत्नी अगर हाथ में पीली चूड़ी पहने या गोल्डन चूड़ी पहने रखें तो पति का प्यार कम नहीं होता। अगर घर में बीमारी दूर नहीं हो रही है तो सरसों के तेल को गर्म करके इसमें नींबू, फिटकरी, कील और कांच की चूड़ी डालकर मिट्टी के बर्तन में रखकर बीमार इंसान के पास छोड़ दे। फिर इस बर्तन को दूर कहीं गाड़ आइए, बीमारी दूर होने लगेगी। लेकिन हाँ, डॉक्टर की सलाह लेनी सबसे पहले ज़्यादा ज़रूरी है। साथ में आप ये कर सकते हैं, इलाज सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। अब कंगन से जुड़ा एक उपाय जान लीजिए। अगर घर में कोई महिला प्रेग्नेंट है, उसके दाहिने हाथ पर तांबे का कंगन पहना दीजिए, इससे बच्चा सेहतमंद जन्म लेता है। आज तो मेरा मन कर रहा है कि हाथों की चूड़ी खनकती है, देख रहे हैं? आप भी मेरे साथ चूड़ी खनकाइए। अभी बहुत सारी बातें करना बाकी हैं, लेकिन पहले एक काम की बात। मार्केट में चूड़ियों के सैकड़ों कलर हैं। अब आपको ये पता नहीं होगा कि आपके लिए कौन सा कलर लकी है। तो चलिए आपकी ये उलझन मैं दूर कर देती हूँ। राशि के हिसाब से चूड़ी का लकी कलर नोट कीजिए। मेष राशि वालों को रेड, ऑफ वाइट या डार्क पिंक फूशिया कलर की चूड़ी पहननी चाहिए। वृश्चिक राशि वालों को गोल्डन, लाइट ब्राउन जैसे ये है, ऐसी चूड़ी पहननी चाहिए। मिथुन राशि वालों को देखिए इधर मरून या पिंक कलर की चूड़ी पहननी चाहिए। कर्क राशि वालों को येलो, ऑरेंज या सिल्वर कलर की चूड़ी पहननी चाहिए। सिंह राशि वालों को ग्रीन, फिरोजी या फिर ऑरेंज कलर की चूड़ी पहननी चाहिए। कन्या राशि वालों को पर्पलिश या मल्टी कलर की चूड़ी पहननी चाहिए। तुला राशि वालों को फिरोजी, डार्क ब्लू और साथ में सिल्वर कॉम्बिनेशन में चूड़ी पहननी चाहिए। वृश्चिक राशि वालों को लाइट ब्लू, हम ये बोल सकते हैं ब्राउनिश और मरून कलर की चूड़ी पहननी चाहिए। धनु राशि वालों को पिंक, येलो और साथ में गोल्डन कॉम्बिनेशन की चूड़ी पहननी चाहिए।
मकर राशि वालों को ऑरेंज, मरून और नेवी ब्लू कलर की चूड़ी पहननी चाहिए। कुंभ राशि वालों को सफेद, गोल्डन और मिट्टी के कलर की चूड़ी पहननी चाहिए। और मीन राशि वालों को brown, red and golden colour की चूड़ी पहननी चाहिए। स्टार्टिंग में ये रेड पहनूं या गोल्डन पहनूं, क्या करूं? आज शाम को एक्चुअली मुझे एक पार्टी में जाना है, तो समझ नहीं आ रहा कि ये वाली चूड़ी आगे पहनूं कि यही वाली पहनूं। आप भी यही सोचती होंगी जब आपको जाना होता होगा, सिलेक्ट नहीं कर पाती होंगी। तो चलिए आपकी ये दिक्कत मैं सुलझा देती हूँ। आपको किस ड्रेस के साथ कैसी चूड़ी और कंगन पहनने हैं, चलिए आपको ये बताते हैं।
अपने हथेलियों को सजाना, अपनी कलाइयों को सजाना, अपने अलग अलग तरीक़ों से, जैसे कि आप ब्रेसलेट से, बैंगल से, अलग अलग तरह से अपने कलाइयों को कैसे सजा सकते हैं। अगर सपोजिंगली आप कोई ऐसी ड्रेस पहन रहे हैं, जैसे कि एक सूट है इस समय, इस सूट के अंदर जो है इस समय काफ़ी अच्छा जो बेसिकली बेल बूटियों का काम है, फ्लावर्स का काम है, साथ ही नीचे बहुत ही फ्यूज, फ्यूजन कट दिया हुआ है, तो इसको आप गाउन सूट बोलते हैं, जिसमें गाउन का भी टच है और सूट का भी टच है। ऐसे केसेस के अंदर जब आप ज्वेलरी लेते हैं तो I always suggest to go with something जो कि बेसिकली फ्यूजन टच पे हो। जैसे कि ये बैंगल्स हैं, these are not कांच की bangles, these are metallic bangles, जिसके अंदर बीड्स हैं कॉपर कलर के, साथ में ही इसके अंदर डायमंड्स भी है। तो इस तरह की जब आप ड्रेस पहन रहे हैं जो कि फ्यूजन है, you can always opt for fusion bangles. अगर आप एक वेस्टर्न ड्रेस पहन रहे हैं, जैसे कि अगर आप साड़ी या सूट या लहंगा ना लेकर, आजकल बहुत फैशन में है कुछ वेस्टर्न ड्रेसेस का, तो अगर आप एक कॉकटेल ड्रेस में अगर अपने आप को वार्डरोब के अंदर से सजा रहे हैं, तो ऐसी ड्रेसेस के साथ I never suggest to go for bangles. Bangles का अलग एक खूबसूरती का दुनिया होता है, बट इन ड्रेसेस के साथ आई ऑलवेज सजेस्ट कि आप ऐसा कुछ पहन सकते हैं, जैसे कि इसमें जैसे एम्ब्रॉयडरी, जो एम्ब्रॉयडरी है उसी से मैचिंग आप कोई ब्रेसलेट ले सकते हैं, जिसमें कुछ डायमंड्स का या जरकन्स का या जैसे बैगेट्स लगे हुए हैं, इस पर पर्ल लगा हुआ है, इस तरह का कुछ काम हो। या अगर आप मैचिंग करना चाहते हैं इवन गोल्ड एंड डायमंड के अलग अलग कलर्स के साथ भी आप अपने ब्रेसलेट को चूज़ कर सकते हैं। इसके अलावा जैसे कि these are called the bead elastic bangles, like अगर आप सेम uh, ड्रेस के साथ थोड़ा सा फ्यूजन में पहनना चाहते हैं तो ऐसे अलग अलग बीड्स होते हैं, अलग अलग साइजेस के अंदर बीड्स हैं, आप इसको मिक्स एंड मैच करके you can wear it is as a bangle set और as a bracelet set. Even this is very much in fashion. Time से जो कंटेम्प्रेरी बैंगल्स का जो फैशन था, जैसे आप इस तरह की हरी पीली पिंक कलर की जो चूड़ियाँ हैं, आप इनको तो पहन ही रहे हैं इतने सालों से, जो भारतीय संस्कृति का एक अभिन्न हिस्सा है, हर किसी को पसंद आती हैं। इवन जब कुछ पेट्रियाटिज्म की भी बात होती है, जैसे कि 15 अगस्त है, 26 जनवरी है, अब 2 अक्टूबर आ रही है, तो जब इस पे भी जब हमारा कहते हैं ना, जब भारतीयता को हम सजाते हैं अपनी कलाइयों पे, तो इस तरह के हम ट्राई कलर्स के बैंगल्स भी पहनते हैं। तो इस तरह से आप डिफरेंट डिफरेंट ओकेजन्स पे डिफरेंट तरह की ड्रेसेस के साथ डिफरेंट तरह से अपनी कलाइयों को सजा सकते हैं।
चूड़ी और कंगन से जुड़ी कई इंटरेस्टिंग बातें आपके साथ शेयर करना चाहती हूँ, जैसे कितनी चूड़ी पहननी चाहिए, चूड़ी कंगन और मैरिड फीमेल्स का क्या रिलेशनशिप है, कई मज़ेदार बातें जो आपको शायद पहले पता ही नहीं होंगी। सबसे पहले चूड़ियों के कलर पर बात करते हैं। हरे रंग की चूड़ियाँ बहुत खास होती हैं। न्यूली मैरिड फीमेल्स को हरे रंग की कांच की चूड़ियाँ पहनने के लिए कहा जाता है। ये हरा रंग एक पेड़ की हरी पत्तियों की तरह आपके छांव से खुशहाली प्रदान करता है। बेसिकली ये ग्रोथ का साइन है। साथ ही ये रंग उस फीमेल को देवी के रूप में भी जोड़ता है। अब आपके फेवरेट लाल रंग की बात करते हैं, रेड बैंगल्स की बात करते हैं। हरे रंग के अलावा लाल रंग की कांच की चूड़ियां पहनने का भी विधान भारत में शामिल है। ये रंग उस स्त्री को शक्ति से जोड़ता है। चूड़ियों के लाल रंग में भी कई प्रकार के रंग होते हैं, जैसे कि गहरा लाल, हल्का लाल, ब्लड रेड, इस तरह से। इन सभी रंगों का अपना अपना महत्व है। अब आप सोच रहे होंगे कि रंग तक तो ठीक है, लेकिन ये क्या बात हुई, कितनी चूड़ी पहननी चाहिए? इसका भी जवाब मौजूद है। अगर तीन या इससे कम चूड़ी पहनी जाए तो उस स्त्री में शक्ति लाती है। आमतौर पर इतनी कम चूड़ियां एक अनमैरिड फीमेल द्वारा ही धारण की जाती हैं। ऐसी मान्यता है कि दो तीन चूड़ी कि जिस लड़की की शादी ना हुई हो उसमें शक्ति का संचार करती हैं। लेकिन हम फीमेल्स तो बहुत सारी चूड़ियां पहनने का शौक रखती हैं और हमारा मन भी करता है। इसके पीछे का लॉजिक समझिए। चूड़ियां ज़्यादा संख्या में हो तो इसका महत्व कई गुना ज़्यादा बढ़ जाता है। साइंस का भी ये मानना है कि जब स्त्री दोनों हाथों में काफ़ी सारी चूड़ियां पहनती हैं तो ये खास प्रकार की ऊर्जा पैदा करता है, जिसे धार्मिक संदर्भ में मरक कहा जाता है। ये उस ऊर्जा को स्त्री के द्वारा बुरी नज़र, मतलब ये फीमेल को बुरी नज़र से बचाता है। अच्छा, चूड़ियों से जुड़ा शकुन अपशकुन भी होता है। अब चूड़ियां टूटती हैं, उसमें दरार आ जाती है। ऐसी मान्यता है कि चूड़ियों का टूटना उस स्त्री या उससे जुड़े लोगों के लिए अशुभ संकेत लेकर आता है। अगर आपकी चूड़ी में कभी भी दरार आ जाए तो आप सावधान हो जाए, बल्कि आप उसी समय और चूड़ी पहन लें, वहम नहीं पालें। दरार की बात तो कर ली, चूड़ियों की टूटने की बात भी कर लेती हूँ। किसी के हाथ की चूड़ी का टूटना उस फीमेल के आसपास मौजूद काफ़ी ज़्यादा नेगेटिव एनर्जी, बेसिकली चूड़ी अपनी आपकी नज़र अपने ऊपर ले लेती है, इसलिए अच्छा नहीं माना जाता। ऐसे में टेंशन की कोई बात नहीं है, टूटी हुई चूड़ी को हटाकर नई चूड़ी पहन लें, ठीक है, टेंशन नहीं लीजिएगा। अब काम करते हैं, टूटी जाती है। देखिए कितनी इंटरेस्टिंग बातें हैं चूड़ियों से जुड़ी हुई जो हम जानते ही नहीं थे, हमें जाननी चाहिए। ऐसे ही एक और बात है, सिर्फ चूड़ी पहनकर कुछ नहीं होगा, उससे जुड़ी चीज़ों को भी जानिए, आगे और बताने वाली हूँ।
चलिए अब आपको चूड़ी से जुड़े कुछ रिवाज बता देती हूँ, आपको जरूर मालूम होने चाहिए, तभी तो आप अपडेटेड रहेंगी। क्या आप जानते हैं कुछ धर्मों में बच्ची के जन्म के साथ ही उसे शकुन के नाम पर चांदी के कंगन पहनाए जाते हैं। चूड़ी और कंगन ज्यादातर न्यूली वेड पहनती हैं। कई जगह तो शादी के बाद फीमेल्स को सोने से बने कंगनों से अधिक कांच की चूड़ियां पहनाने को कहा जाता है। मान्यता यह है कि कांच की चूड़ियां पहनने से फीमेल के पति और बेटे का स्वास्थ्य अच्छा रहता है। ये मान्यता कुछ धर्मों में इतनी गहरी है कि चूड़ियां बदलते समय भी फीमेल्स इस तरह की चूड़ियां उतारती हैं कि उनके हाथ, मतलब यूं उतारती हैं और दूसरे हाथ में पहले डालती हैं कि उनके हाथ खाली ना रहें। कम से कम उनमें एक चूड़ी ज़रूर होनी चाहिए। एक बात तो आपने नोटिस की होगी, भारत में चूड़ियां पहनने का रिवाज बहुत पुराना है, इतना पुराना कि कोई डेट नहीं बता पाएगा। माना जाता है कि ये परंपरा देवी देवताओं के युग से चली आ रही है। इसीलिए आपने देखा होगा कि हमारे धर्म में देवियों की तस्वीर में, मूर्तियों में उन्हें चूड़ी पहने हुए दिखाया जाता है। चूड़ी के अलावा एक और चीज होती है चूड़ा। चूड़ा पहनने का रिवाज भी आपने देखा होगा। पंजाब में शादी के समय दुल्हन द्वारा लाल रंग की चूड़ियां, जिन्हें चूड़ा कहा जाता है, पहना जाता है। ये चूड़ा पहनना बेहद ज़रूरी माना जाता है क्योंकि ये उनके सुहाग की निशानी होती है। शादी में खास रूप में एक रस्म के दौरान ये चूड़ा पहनाया जाता है और एक बार पहनने के बाद इसे अगले 40 दिन, मिनिमम 40 डेज तक उतारा नहीं जाता। 40 दिन पूरे होने के बाद स्त्री चाहे तो इसे उतार सकती है और फिर कुछ दिन बाद थोड़ा-थोड़ा करके भी उतार सकती है। अब आपको वेस्ट बंगाल का एक रिवाज बताती हूँ। पंजाब से बिल्कुल उलट बंगाल में आपको चूड़ियों का एक अलग ही रूप दिखाई देगा। यहाँ दो खास प्रकार की चूड़ियाँ पहनी जाती हैं, जिसे शंखा और पौला कहते हैं। शंखा का रंग सफ़ेद होता है और पौला का लाल। ये आमतौर से लाख से बनी चूड़ियाँ होती हैं, जिन्हें सोने के कंगन से भी ज़्यादा अधिक महत्व दिया जाता है।
Family Guru. साकार करें सपने अपने।